हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi A2 phone में आप लोग कैसे ram को इंक्रीज़ कर सकते हैं। ठीक है गाइस, अगर आपके पास एक Redmi A2 phone है और उसमें जो है आप लोगों को ram इंक्रीज़ करना है तो कैसे करेंगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ram को इंक्रीज़ करने के लिए मैं आप लोगों को यहाँ पर दो टिप्स देने वाला हूँ गाइस। ठीक है, लास्ट वाला टिप्स बहुत ही अच्छा है गाइस। उसमें क्या होगा, आप लोगों का फ़ोन जो है, अगर आपके फ़ोन में दो जी बी ram है तो फोर जी बी ram जैसा आपका फ़ोन फास्ट हो जाएगा। ठीक है गाइस, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है हमें यहाँ पर सेटिंग्स पे जाना है गाइस। तो आप भी यहाँ पर सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिए। सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे एक ऑप्शन होगा गाइस एडिशनल सेटिंग्स का, देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन। तो इस एडिशनल सेटिंग्स पे जो है आप लोगों को क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है गाइस मेमोरी एक्सटेंशन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं ये मेरा पहले से ही ऑन है ये ऑप्शन। तो आपके फ़ोन में गाइस ये जो ऑप्शन है ये ऑफ होगा गाइस। इसको ऑन करने के लिए सिंपली यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही गाइस देख सकते हैं नीचे एक रिबूट का ऑप्शन आया है। तो अगर हम इस रिबूट पे क्लिक कर देंगे हमारा फ़ोन एक बार पावर ऑफ होकर ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों का ये जो ऑप्शन है ये यहाँ पर ऑन हो जाएगा। ठीक है गाइस, ये ऑन होने से क्या होगा गाइस, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है आधा GB of RAM by occupying storage. मेरा जो आधा जीबी ram है वो यहाँ पर एक्सटेंड हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Redmi A2 phone में ram को इंक्रीज़ कर सकते हो। तो उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो गाइस, यहाँ पर मैं आप लोगों को बहुत ही बढ़िया एक टिप्स देने वाला हूँ गाइस। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर आप लोगों को सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स पे जाने के बाद गाइस यहाँ पर देख सकते हैं एक अबाउट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा ऊपर या तो नीचे। ठीक है गाइस, आप लोगों को ढूंढ लेना है दोनों ऑप्शन अब अबाउट फ़ोन का। तो अबाउट फ़ोन के ऑप्शन पे जो है आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन है गाइस ऑल स्पेक्स का। तो इस ऑल स्पेक्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है गाइस MIUI version का। ठीक है गाइस, तो इस MIUI version में जो है आप लोगों को सात बार क्लिक करना है। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करके दिखा देता हूँ गाइस, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बार क्लिक करते ही देख सकते हैं you are now a developer. हमारा जो डेवलपर ऑप्शन है वो यहाँ पर ऑन हो चुका है। ठीक है गाइस, तो यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन तो ऑन हो गया है गाइस, लेकिन आप लोगों को अगर पता नहीं कि डेवलपर मोड यहाँ पर कहाँ मिलेगा आप लोगों को, तो मैं भी आप, या, ये भी आप लोगों को दिखा देता हूँ गाइस। तो सबसे पहले आप लोग अपने सेटिंग्स में आ जाइए। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर से आप लोग नीचे स्क्रॉल डाउन कर लीजिए।
नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद गाइस यहाँ पर एक ऑप्शन है गाइस, देख सकते हैं एडिशनल सेटिंग्स का। तो इस एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिए और देख सकते हैं नीचे यहाँ पर हमारा डेवलपर ऑप्शन आ गया है, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे सेटिंग्स होंगे गाइस, आपको यहाँ पर से किसी भी सेटिंग्स को यहाँ पर से छेड़खानी नहीं करना है गाइस। तो आप लोगों को यहाँ पर से सिंपली नीचे जाते रहना है, नीचे जाते रहिए गाइस। यहाँ पर तीन सेटिंग्स मिलेंगे आप लोगों को, एनिमेशन लिखा हुआ होंगे तीन सेटिंग में। तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ गाइस, मैं यहाँ पर ज़्यादा नीचे चला गया शायद, तो मैं यहाँ पर ऊपर से स्टार्ट करता हूँ गाइस, ताकि आप लोगों को समझ में आए कि कितने नीचे ये सेटिंग्स आप लोगों को मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे जाते रहना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस, ये देख सकते हैं एनिमेशन का, window animation scale, transition animation scale और एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल। यहाँ पर तीन एनिमेशन का देख सकते हैं, यहाँ पर भी लिखा हुआ है, तीन एनिमेशन स्केल यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर हम पहले वाले में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वो वन एक्स पे सेट है, दूसरा वाला भी यहाँ पर वन एक्स में सेट है और तीसरा वाला भी यहाँ पर वन एक्स पे सेट है। अगर आपके फ़ोन को जो है चार जी बी ram जैसा फास्ट बनाना है तो यहाँ पर आप लोग zero point five five X में सेट कर दीजिए, इसको भी ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स में सेट कर दीजिए और इसको भी ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स में सेट कर दीजिए। तीनों को यहाँ पर जब ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स में सेट करोगे तो यहाँ पर आपका फ़ोन जो है बहुत ही फास्ट चलने लग जाएगा। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही यहाँ पर फ़ोन जो है बहुत फास्ट हो गया है। और ज़्यादा फास्ट चाहिए तो यहाँ पर से आप लोग एनिमेशन ऑफ पे क्लिक कर दीजिए, एकदम पहला वाला ऑप्शन, तीनों को ही यहाँ पर एनिमेशन ऑफ कर दीजिए। अभी जो है अभी तो उससे भी ज़्यादा फास्ट चलने लग जाएगा आपका फ़ोन, ठीक है गाइस। तो ये ऑप्शन कर लीजिए और अपने फ़ोन को जो है यहाँ पर बहुत ही फास्ट कर लीजिए, मतलब ram को इंक्रीज़ कर लीजिए, ठीक है गाइस। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Redmi A2 phone में ram को इंक्रीज़ कर सकोगे गाइस। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।